CIET NCERT के जरिये पेश है, सफ़ा नंबर 153, सबक 19, नजम नन्ही पुजारन, नजम निगार, अस्रारुलहक, मजाज एक नन्ही मुन्ही सी पुजारन, पतली बाहें, पतली गर्दन, भूर भय मंदिर आई है, आई नहीं है, माल आई है वक्त से पहले जाग उठी है, नीद अभी आँखों में भरी है, आँखों में तारों की चमक है, मुख्डे पर चांदी की जलक है, कैसी सुन्दर है क्या कहिए, नन्ही सी एक सीता कहिए धूप चड़े तारा चमका है, पत्थर पर एक फूल खिला है, चांद का टुकड़ा फूल की डाली, कमसिन सीधी भूली भाली कान में चांदी की बाली है, हाथ में पीतल की ठाली है, दिल में लेकिन ध्यान नहीं है, पूजा का कुछ ग्यान नहीं है, कैसी भूली और सीधी है, मंदिर की च्छत देख रही है मा बढ़कर चुटकी लेती है, चुपके चुपके हस देती है, हसना रोना उसका मजभब, उसको पूजा से क्या मतलब, खुद तो आई है बंदिर में, मन है उसका गुड़िया घर में अस्रार नमबर 155 मश्क, लव्ज और मानी, पुजारन, पूजा करने वाली, भोर, सुभ, मुखड़ा, चहरा, सीता, राम चंदर जी की बीवी का नाम, धूप चड़े, दिन चड़े, कम सिन, कम उम्र, ध्यान, गहरी तवज्यो, ग्यान, इल्म, गौर कीजिए, इस नजम में, शायर ने एक नन्नी मुन्नी बच्ची की फितरत की अकासी की है, उसकी माँ उसे मंदिर ले जाती है, लेकिन उसका दिल गुडिया घर में लगा रहता है, सोचिये, बताईये और लिखिये, एक, इस नजम में नन्नी पुजारन किसे कहा गया है, दो, शायर ने आँखों में नींद भरी होने की क्या वज़ा बयान की है, तीन, नजम में सीता और चांद का टुकड़ा किसे कहा गया है, सफ़ा नंबर एक सो चपपन, चार, शायर ने नन्नी पुजारन के बारे में क्या-क्या बातें बताई है, पाँच, मा बढ़कर चुटकी लेती है का क्या मतलब है, छे, नन्नी पुजारन का मन कहा है, दिये हुए मिस्रों को मुकमल कीजिए, आँखों में खाली जगा की चमक है, नन्नी सी एक खाली जगा कहते, चांद का टुकड़ा खाली जगा की डाली, पूजा का कुछ खाली जगा नहीं है, मा बढ़कर खाली जगा लेती है, उसको खाली जगा से क्या मतलब, यहां वाहिद अलफाज दिये गए हैं, उनके जमा बनाईए, गुडिया, ठाली, डाली, आँख, बाली, मुकडा, दिये हुए लफजों को जमलों में इस्तेमाल कीजिए और खाली जगों में लिखिए, ध्यान, ठाली, ग्यान, मजभब, नींद, सफ़ा नंबर 157, दिये हुए लफजों के नीचे उनके मुतजाद लिखिए, पतली, हसना, फूल, कम, सीधी, धूप, यहाँ कुछ लफज दिये हुए हैं जिनका इमला गलत है, उन्हें दुरुस्त कीजिए, मीम, जे, बड़ी है, बे, मजभब, वाओ, काफ, ते, वकत, मीम, ते, लाम, बे, मतलब, गैन, ये, अलिफ, नून, ग्यान, काफ, दुचश्मी है, वाओ, दाल, खुद, पे, जे, अलिफ, रे, नून, पुजारन, नन्नी पुजारन के बारे में पांच जुमले लिखिए, सफ़ नंबर 158, बलन दावास से पढ़िए और खुशकत लिखिए, मतलब, ध्यान, भोर भय, थाली, जलक, अमली काम, नन्नी पुजारन नजम जबानी याद कीजिए, नन्नी पुजारन के खागे में रंग भरिये, इसी के साथ ये सबख यहीं पर खत्म हुआ, समय रिकॉर्डिस्ट, बटिलैंग लिंग्डो, समय फनकार, परवेज गोहर और शिमाईला परवेज, एडिटिंग, हिदायतकार और तखलीककार, विमलेश चौधरी, पेशकरदा, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत.